है यह हमारी एक मशीन है सबसे पहलें क्या करें भी इसको देखेंगे पहिच आने कैसी है कैसी प्राइब कि हमने देखा कि हमारी इसमें ना तो कहीं है करना पढ़ाराने क्या करना पड़ेगा इसके terminal यहां पर दिये हैं पहले में हमें क्या करना पड़ेगा जो हमारी winding है उनको find out करना पड़ेगा कि U1 कौनसी, V1 कौनसी, W1 कौनसी उसके बाद क्या करना पड़ेगा इसके उपर connection करने पड़ेगे connection करके तब जा करके इसको supply दी जाएगी तो सबसे पहले हम क्या करते हैं इसके terminal find out करता है किस तरीके से पहले पर लगाया यह सिर्जी टरस्टिंग मैंने लिया जैसे दोनों को मिला रहा हूं लैम हमारा glow कर रहा है तो मैंने क्या क्या पहले पर और तीसरे वाले पर लगाया तो यारी कि यह मेरी कौनसी वाली winding हो गई यूबन वाली मैंने माल लिये ये फिर मैंने इस तरीके से लगाया इवाली मिल गई और यहां पर मुझे तिसरी वाली मिल गई मुझे तीनों वाइंडिंग मिल गई है essayer Nまだ दिखे एक और दिया份 इसके साथ काम और करेंगे क्या अब इसके फटा-फट कर्यक्षिन करते हैं तो कर्यक्षिन करने के तो तक टर्मिनल नहीं करोगे तब तक आप मशीन नहीं चला सकते हो और सेकंड वालों को मैंने क्या क्या यह मैंने कोई इन्पुट है ठीक है इस इन्पुट के मैंने आर वाई और वी तीनों के तीनों मैंने क्या क्या इस मशीन के एक टर्मिनल पे इन्पुट दे जिसके ठीक है प्लायर के सायता से टाइट करेंगे बिना टूल्स के कोई काम न यहां आपने स्टार्टर के नदर दिया हुआ हमने स्टार्टर से यह वाइर लेकर कर आर्क है और स्टार्टर से हम क्या कर रहे हैं मशीन को चला रहे है विदाव इस्टार्टर नहीं चलाए है तो हमने क्या किया तीनो आरवाई भी जो है करेक्ट कर दिया आपस में अब हम इस मोटर को स्टार्ट करते हैं इस मोटर को स्टार्ट करने के लिए हमने क्या किया है स्टार में करेक्टिड गया है तो यहनसे की इस मशिन को चलाने के लिए में कौन से ॹ्टर्टर लगाआ है डियॉयॉल , डियरेक्ट्ट ओननाई से केवल तीन तुन में उन्या निकलता आपके तीन में यहान पे जोडिए बाकी बचे 2 इन तुनों का आपने शॉट कर दिया अब हम इस मोटर को स्टार्ट करते हैं ये देख सकते हैं हमारी मोटर जो है रन करने लगी है अब एक चीज़ का ध्यान रखना है आपको क्या जो आज के टाइम में बार्क के स्किल टेस्ट में सबसे ज़्यादा कन्फ्यूज किया जा रहा है ये हमारी इंडेक्शन मोटर दी गई है इसके साथ में क्या कर दिया जाता है ये हमारा ओटो ट्रास्फॉर्मर रखा है ये भी दिया जाएगा रियो स्टेट भी दे दिया जाता है ठीक है तो ध्यान रखना जब भी इसके नदर ना तो resistance इड होते हैं ना ही आपकी supply जो है वो variable होनी चाहिए पूरी 400 वोड की supply होनी चाहिए without किसी भी resistance के ठीक है तो यहाँ पे confusion बहुत ज़्यादा create की जा रही है तो इस चीज़ का ध्यान लखेंगे उमिद करता हूँ आपको इस त्रीफेस induction motor है इसके square rate case type वाली यह आपको anti-clockwise है फिला लिए ठीक है अब मैं इसको क्या करता हूँ इसके rotation चेंज करता हूँ देखो मैं इसको थोड़ा से रोक के दिखाता हूँ आपको यह देखे घड़ी की उल्टी दिशा में घूम रही है अब इसके हम direction चेंज करेंगे connection चेंज करेंगे केए क्या करूँ इसको और यह यह जलो वाला और जोارएंगी ब्ल tęक वाला वाला है- इसको चेंज Priv談 मैं इसको यहां पर जोड़ दिया-खिक है इसको यहां पर correct कर दिया और इसको सभी SAYट कर दिया ठीक है और इस वाले को मैंने यहां पर कर दिया आप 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 यहां पर जो हमारे करेक्षन है और कंप्लीट हो चुके हैं अब हम क्या कर रहे हैं मोटर को रन करा रहें दुबारा से ठीक है अब देख सकते हैं जो मोटर की डिरेक्षन है वो बदल चुकी है मैं आपको रोक करके दिखाता हूं मशीन को है अब जो मोटर के डिएरेक्श न हभुदे क्लोक वाइज हो क्या चुकिज है इस तहुक्न को चेंज कर सकते हो और मोटर को सब्सक्राइब करते हो ध्यानना द्रस्ट न करेंगे